दिल्ली के कथित शराब घोटाले में Manish Sisodia को अभी भी राहत नहीं मिली है। 17 मई तक उनकी हिरासत को बढ़ा दिया गया है। राउज एवेन्यू Court में उनकी याचिका पर सुनवाई हो रही थी। अभी एक तरफ Manish Sisodia को राहत नहीं मिली तो वहीं दूसरी तरफ उनके वकील को Court की भी फटकार पड़ी है। असल में जब सुनवाई हो गई, Manish Sisodia के वकील और उनकी पार्टी के दूसरे लोग Court से वॉकआउट कर गए। इस बात से जज नाराज हो गए। उन्होंने गुस्से वाले लहजे में कह दिया कि हमने तो Court से बाहर जाने के लिए कहा ही नहीं था, हमारी इजाजत के बिना कैसे चले गए। ऐसा बर्ताव हम पहली बार देख रहे हैं। वैसे ये कोई पहली बार नहीं जब अदालत में जज इस तरह से वकीलों पर भड़के हो। कई मौकों पर कई मुद्दों को लेकर ऐसी बहस देखने को मिल जाती है। वैसे जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली शराब घोटाले में मुख्यमंत्री Kejriwal और brs नेता k Kavitha को बड़ा झटका लगा था। दिल्ली के राउज एवेन्यू Court ने arvind kejriwal और k Kavitha को न्यायिक हिरासत में 7 मई तक भेज दिया था। अब एक तरफ Kejriwal को Court से झटका लगा तो वहीं दूसरी तरफ उनकी सेहत को लेकर भी हंगामा चल रहा है। आम आदमी पार्टी की ओर से आरोप लगाया गया कि जेल में उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ रहा है और वजन कम हो रहा है। arvind kejriwal को तिहाड़ जेल में इंसुलिन दी गई है। वहीं arvind kejriwal का ब्लड शुगर लेवल 320 पहुंच गया था, जिसके बाद उन्हें इंसुलिन दी गई। इससे पहले आम आदमी पार्टी की ओर से आरोप लगाया गया था कि Kejriwal को मारने की साजिश चल रही है।